नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के सबसे चर्चित आईएएस अफसर KK Pathak ने क्या इस्तीफा दे दिया है, इसको लेकर के पिछले कई दिनों से यह चर्चा चल पड़ी है कि KK Pathak अब अपने पद से उन्होंने इस्तीफा कर दिया है, दूसरे डिपार्टमेंट में जाने वाले हैं। कई तरह की चर्चाएं जारी है। इसी बीच एक पत्र वायरल हो रहा है। उस वायरल पत्र के बाद बड़ी संख्या में लोगों ने यह मान लिया है कि KK Pathak ने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद से का स्वतः परित्याग कर दिया है। अब वे शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव नहीं रहेंगे। इस पत्र के वायरल होने के बाद जबरदस्त चर्चा चल पड़ी है कि भारी विरोध के बाद KK Pathak ने खुद ही पद छोड़ने की पेशकश किया, यूं यूं कहें कि खुद ही उन्होंने पद छोड़ दिया है। लेकिन क्या यह सच्चाई है कि KK Pathak ने खुद इस्तीफा, अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? जब हमने पड़ताल किया और उस प्रभार प्रतिवेदन के बाद जो चिट्ठी वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर, उसका जब हमने पड़ताल किया तो एक्चुअल स्थिति स्पष्ट हो गई। जो चर्चा है कि KK Pathak ने इस्तीफा कर दिया है, वैसी कुछ बात नहीं है, बल्कि वे सिर्फ अपना प्रभार सौंपे हैं। 9 तारीख को KK Pathak ने स्वतः अपना जो प्रभार है उस प्रभार को दे दिया है और सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से वैद्यनाथ यादव जो शिक्षा विभाग के सचिव हैं, उन्हें ही पूर्ण जिम्मेदारी दे दी गई है। इस पत्र के बाद, इस पत्र का जब हमने पड़ताल किया, जानकारों से जब जानकारी ली, कई अफसरों से जब हमने बात की, तो उन लोगों ने बताया कि इस प्रभार प्रतिवेदन का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि कोई अफसर अगर छुट्टी पर जाते हैं, लंबी छुट्टी पर जाते हैं, तो वे अपना प्रभार दूसरे को दे देते हैं। सिर्फ इसमें वही है, इसमें इस्तीफे की कहीं कोई बात नहीं है। चूंकि जो प्रभार प्रतिवेदन है उसमें KK Pathak की तरफ से लिखा गया है कि अधो हस्ताक्षरी मैं KK Pathak, भारतीय प्रशासनिक सेवा 1990 बैच, सामान्य प्रशासन विभाग बिहार patna की अधिसूचना संख्या नौ नौ एक दो हजार चौबीस के आलोक में आज दिनांक नौ एक दो हजार चौबीस के अपराह्न में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार patna के पद का प्रभार स्वतः परित्याग करता हूं। जब स्वतः परित्याग करता हूं, इसी शब्द को जान पढ़ करके जान करके लोगों ने यह कयास लगाना शुरू कर दिया कि KK Pathak ने इस्तीफा दे दिया है, अब वे शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव नहीं रहेंगे। शिक्षा विभाग में भारी बवाल के बाद वे पीछे हट गए हैं और अब लोगों को, यानी कि शिक्षा विभाग के कर्मचारियों, शिक्षकों, अन्य लोगों को राहत मिली है। लेकिन सच्चाई यही है कि सिर्फ और सिर्फ इन्होंने प्रभार दिया है 8 तारीख से लेकर के 16 तारीख तक, 16 जनवरी तक ये छुट्टी पर हैं, उपार्जित अवकाश पर हैं और इस दौरान वैद्यनाथ यादव शिक्षा विभाग के पूर्ण प्रभार यानी कि वित्तीय प्रभार भी अब वैद्यनाथ यादव के पास है। तो इस प्रभार प्रतिवेदन की चिट्ठी वायरल होने के बाद बड़ी संख्या में लोगों के फोन कॉल्स आ रहे हैं। लोग यह पूछ रहे हैं कि क्या वाकई में KK Pathak ने इस्तीफा कर दिया है, लेकिन सच्चाई यही है कि KK Pathak ने इस्तीफा नहीं दिया है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपना प्रभार सौंप दिया है, चूंकि वे 8 दिनों की छुट्टी पर गए हैं। तो हकीकत यही है, जो भी अफवाह है, जो भी मार्केट में जो चर्चा है, कई जगह यह खबर भी चल पड़ी है कि KK Pathak अब यहाँ से चलता कर दिए गए, चले गए, उन्होंने इस्तीफा कर दिया, ऐसी कहीं कोई बात नहीं है, बल्कि 16 तारीख के बाद यानी कि 16 जनवरी के बाद वे छुट्टी से एक बार फिर से आएंगे और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की जिम्मेदारी संभालेंगे। हालांकि खबर यही है कि KK Pathak को लेकर के सरकार में भी भारी नाराजगी है, कई मंत्रियों में भी भारी नाराजगी, खास करके शिक्षकों की टाइमिंग जो 5 बजे शाम तक कर दी गई है, इसको लेकर के जो नीतीश कैबिनेट के कई मंत्री हैं वे भी नाराज हैं। सरकार की तरफ से भी कहा गया है कि उस टाइमिंग को घटाइए, लेकिन कहा जा रहा है कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव इसके लिए तैयार नहीं है। इसको लेकर के भी भारी नाराजगी है। नाराजगी तो है, लेकिन इस नाराजगी के बीच यह जो चर्चा चल पड़ी है कि KK Pathak ने इस्तीफा दे दिया है, ऐसी कोई बात नहीं है। चूंकि वे छुट्टी पर गए हैं तो सिर्फ और सिर्फ उन्होंने अपना प्रभार सौंप दिया है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।